आज हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं यहाँ पास फैल नहीं हो सकते और जो यहाँ पास मैं टॉप इंपोर्टन कोईशन बताऊंगा यह आपके यूनिट वाइस कोईशन होंगे तो आप लोग टेंशन मत लीजिएगा और हाँ अगर आपको यहाँ पास लग रहा होगा कि आप हाँ यूनिट से टॉप इंपोर्टन कोईशन देंगे तो यहाँ पास मैं बता दू कि हर यूनिट में आपके टॉप यहाँ पास टेंट कोईशन हो सकते है या फिर आपके यहाँ पार टोप के 4 हो सकते हैं या फिर 5 हो सकता है जरूरी नहीं कि आपके एक unit में इतने सारे question हो question को एक बर देख लेंगे तो आपको एक idea लग जाएगा यह आपका physics का mathematical physics और newton's mechanics का होने वाला है और आपको बता दो जो यहाँ पास syllabus लागू हुआ है यह especially UP वालों के लिए है लेकिन अगर इन में से MP वाले होंगे तो भी इस वीडियो देख सकते हैं क्योंकि आप लोग का जो पहला paper है उसमें भी बहुत सारे same question यहाँ पर देखने को मिलते हैं इन हाँ अगर आप लोग मुझे Instagram में follow नहीं किया है तो simply just follow करके हमारे WhatsApp group में join हो जाइएगा पास हम लोग देखें कैसे top important question जो कि unit wise होने वाले हैं जो आपका ब्रोडेक्ट है यह important है और इनसे topic बनेंगे अब बहुत लोग पूछेंगे किया same question ऐसे बनके आ सकते हैं तो नहीं जो आपका university है वो university में आपका question बनेगा यह question बनाने एक तरीका होगा फिर यहाँ पास आपके important topic आता है position हो गया यह फिर फिस्थापन vector जिसे हम लोग displacement vector कहते हैं यह important topic है इनसे भी बहुत सारा question आपके university में पूछ लिया जाएगा तो आप लोग प्लिस इन पर जरूर ध्यान देजिएगा और इसके बाद फिर आपके आता है pseudo जो आपके आता ह को आप लोग आप लोग vector और scalar को आप एक basic topic कर सकते हैं अगर आप लोग इन अच्छी तरीके discover कर लेंगे तो यह सारा topic आप लोग इसली समझ सकते हैं क्या आता है unit vector के बारे में अगर आप लोग unit vector आप लोग कर लेंगे तो कुछ इतना topics हैं जो कि आपके exam में पूछे divergence हो गया करल हो गया तो प्लीज इन्हें कर लीजिएगा इनसे बहुत सर निमेरिकल यहाँ पर पूछे जाते हैं model paper आप लिए upload करूँगा तो आप लोग को पूरा models में आपके question देखनों को मिल जाएंगे तो आप लोग tension मत लीजिएगा अगर आपके पास यहाँ पर बुक repeat होने वाला है फिर इन्हें से बहुत सारे question आ जाते हैं line हो गया, surface हो गया, volume integrals हो गया, कुछ आपके vector filters हो गया, यह important है तो आप लोग इन्हें देख सकते हैं, जितने भी आप से आप थारम्स पूछे जाते हैं, प्लीज इन्हें miss मत करिएगा, यह आपके most important होते हैं और हम इसा repeat होता है, तो जो भी यहाँ पर थारम्स पूछे जाते हैं, आप लोग यहाँ पास खासकर इन्हें पहले ready कर लीजिएगा, जहां आप से पूछा गया है goals divergence, थारम्स के बारे में, तो आप लोग इन्हें कर लीजिएगा, क्योंकि थारम्स आपके जरूर रिपीट लीजिएगा, इसके यहाँ पास फिर आपके आता है green thorum के बारे में, जो कि most important है, तो मैं तो कहूंगा कि आपको जो second unit है, unit में आप लोग सबसे पहले जो भी आप question पूछे गया है, वो है आपका thorum, तो thorum से एक question जहूर ready कर लीजिएगा, थारम्स आप लोग completely ready कर आपके आता है 2D और 3D Cartesian system के बारे में लिखिए, तो आप लोग इन्हें लिख सकते हैं, जो कि most important है, इसके बाद फिर आपके आता है विविन coordinate system में, जो आपका gradient हो गया, diverge हो गया, curls हो गया, यह आपका tired unit में पूछ लिया जाएगा, तो आप लोग प्लीज ध्यान देजि जो आपके घटकों के बारे में लिखिए, यानि कि जो आपको velocity हो गया और acceleration जो यहाँ पर पूछे गया है, इनके बारे में आपको coordinate में लिखना पड़ेगा, यानि कि coordinate system में, इसके बाद ही most important है, वो है आपका जड़त्व और गौर जड़त्व, coordinate system में जो है आपका pseudo और acceleration यहाँ पर पूछे गया है, यह most important है, जो आपका acceleration है, आप लोग इन्हें जरूद देख लीजिएगा, इसके बाद फिर आपसे पूछा गया है आपका चौता unit, यहाँ पर पूछा गया है counter variant, covariant, कि जो यहाँ पर जो आपके miss rate, tensors है, इनके बारे में आपको बताना है, जो आप लोग इन्हें देख सकते हैं, कुछ यहाँ पर indent notion हो गया, summation, convention के बारे में हो गया, जो कि most important है, तो आप लोग इन्हें देख सकते हैं, tensors का योग हो गया, जो आपका tensors है, यह बहुत जादे खास हो जाते हैं, तो आप लोग tensors को आप जरूर कर लीजिएगा, यह आप आपके important है, जो आपका समयमेट और skew, समयमेट टेंसर है, यह आप से जूर पूछ लिया जाएगा, तो आप लोग यहाँ पर यह important है, क्योंकि question आपका repeat हुआ था, tensors आप लोग अच्छे तरीके से कर सकते हैं, physics में जो आपका tensors है, skew धरन दीजिए, तो आप लोग अगर देखना चाहो, तो आप लोग इन्हें देख सकते हैं, फिर यहाँ पर आपका पार्चमेट आता है, और पार्चमेट में कुछ कोछ सेने पर पूछे गया है, जो कि आपको करना पड़ेगा, जो मेकैनिक्स में आ जाता है, तो इसमें से आपके आता है, Newton के गतिक नियमों त द्रब केंदर मान हो गया, यानि कि द्रब मान केंदर हो गया, गति और सरक्षण की नियम, यह सारे चीज़ें एक ही टोपिक में कबर हो चुके हैं, जिसे हम लोग कान्जवर्जेशन लोग कहते हैं, जो है आपका उर्जा सरक्षण की नियम भी इसमें आ सकता है, याद तो आपके जो second है इसके अंदर cover हो जाएंगे तो आप लोग इनमें से ज़ूर in topic को ready कर लीजिएगा यहाँ पर पूछा गया है घूमते हुए संधर्व में frame के बारे में आपको लिखना है यह frame है इसके बार पूछा गया है छटमा हुए कोड़ी संधर्व के बारे है यानि कि angular momentum के बारे में यह सारे चीज़े पूछे जाएंगे तो आप लोग कोड़ी संधर्व के बारे में लिख लीजिएगा अगर आपके पार time साथ आप लोग प्लीज इन कोड़ी कर लीजिएगा यहां पर पूछा गया सरल वस्तु तो सरल लैमीना आता है रिंग आता है डिक्स आता है यह सारे चीज़े आ जाते हैं अगर आप लोग इनके अंदर कुछ टोपिक आप लोग रेडिक कर लेंगे तो आप लोग इसली यहां पर को अच्छे नंबर लेकर आप आएंगे फिर यहां पर पूछा गया है 36 और तिरसे समतल पर एक कठोर निकाय की संयुक्त के बारे आपको बताना है तो ए रिजिड वॉटी है आप लोग याद रखिएगा जब कर रिजिड वॉटी है यह इससे को आप लोग प्रत्यास्था गवारे समझ जाएंगे तो कुछ आप लोग प्रत्यास्था इस त्रांग क्या भी निकाल सकते है फिर आप पूछा गया है बिम के मुडने पर सिलिंडर के अमरोड के बारे में लिखिए तो आप लोग इन्हें भी देख सकते है यहां पास आपक लोग की खेंदरी वारे समस्या जो कि बहुत जादे इंपोर्टेंट है आप लोग यहां पाज न्यूटन के जो गृत्तवा करसन नियाम है प्लीज आप लोग इन्हें रेडी कर लीजिएगा यह आप से एक्जाम में पूछा ही जाए तो करसा छेत्र और गृत्तवा करसन भीभाव यह मोई इंपोर्टेंट है इससे कोशन भी बन सकते हैं इसके बाद पूछा गया है के ग्रहों की गति के नियाम रिखिए यह डिरेक्टली आपके लोग में कोशन पूछा जाता के नियाम है इसके बाद पूछा गया है सिंक्रोंच हो गया और भू इस्तरी पूछ लिया जाएगा आपके लॉंग में या फिए यहां पर सॉट में तो आप लोगी दीख सकते है फर आप हर देखेंगे आपका लास्ट कोशं ज violating दिखना यह है आप लोग का global positional system जिससे question जोर बनता है जो कि GPS भी कह साहते हैं फिर यहाँ पास आपके आता है आपका last unit, आठवा unit इसके अंदर कुछ long question ज्यादा देखने मिल जाएंगे लेकिन इन मेंस में आपको जो जो question बता हूँगा cable उन्हें टिक करिएगा जैसे कि आपका पूछा गया स्वर्ण आवर्ति गति का अप कलन समय करना और उसका हल जो है आपका simple harmonic motion जिसे हम लोग short में SH और M20 को कहा जाता है यह coaster आपके directly exam में पूछेगा इनके बारे में आपके concept इनके समझ गया तो आप लोग easily कर लें जटिल संकीतन तो आप लोग complex जो notion है आप लोग छोड़ सकते हैं इसके बाद पर जो आपके आता है damped के बारे में आप लोग damped हो गया अगर आप लोग करना चाहों कर लिजिएगा और न छोड़ दीजिएगा इसके बाद पूछा गया है quality factor के बारे में जो कि important है आपके exam में पूछ लिए जाएगा फिर यहाँ पर आता है आपका सर आवर्द गति का संयोग और जो लिसाजू figure है जो का लिसाजू figure सा है बहुत जादे important question बन जाते है exam में तो फिलिस इन्हें करिएगा यह question आपके जवर exam में पूछा जाएगा अगर आप लोग paper देकर जब भी आएंगे तो आप लोग मुझे paper send कर देजिएगा इनके हम लोग solution आप लोग को provide करा दे इसके बाद पूछा गया है तरंग गति का आपके समय करन के बारे में यानि की बैप के जो equation है यानि motion के बारे में आपको बताना है तो आप लोग इन्हें कर सकते हैं फेस को हम लोग यहाँ पास काला भी कहेंगे यहाँ पार पूछा गया है दाब और द्राण के बारे में जो कि most important है जो है जिसे हम लोग pressure और energy कहते हैं यह question आपकी exam में जहुर आएगा इसके बाद पूछागा है तराण के अध्य हरोपर यह most important है यह आपकी exam में भी आ सकता है इस्थित रंगों के बारे में अगर आप लोग करना चाहो तो आप लोग कर सकते हैं न छोड़ दीजिए पूछागा है फेज बेग और समो बेग में अंतर अब यहां पर आपका ऐसा हो सकता है कालावेग कालावेग और समो बेग के बारे में इंपोर्टेंट है जो इंपोर्टेंट है तो आप लोग प्लीस नहीं कर लीजिए यह question आपकी exam में जोड़ पूछ लिया जाएगा है जो कि आप लोग इसली अच्छी तरीके से कर पाएंगे तो चलिए मिलते हैं ने इस वीडियो में जब तक लिए जाए हैं बाए बाए